जिन लोगों का जन्म दिन 30 सितंबर को है उन्हें हम सब की तरफ से जन्म दिन की हारदिक्षु कामनाएं आने वाले वर्ष में आपके करियर में बड़ा बदलाव होगा संपत्ती और वाहन के लाब के योग आपके बन रहे हैं स्वास्थ आपका कुल मिलाकर ठीक रहेगा पारिवारिक समस्या और मुकदमे बाजी इस साल आपको परिशान कर सकती है इसका ध्यान आप बनाए रखियेगा क्या उपाय करेंगे? पूरे साल भर ब्रिहस्पती देव के मंत्र का जब करियेगा ओम ब्रिम ब्रिहस्पते ये नमहा पूरे साल भर अगर आप इस मंत्र का जब करते हैं तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा देखिए घर में पूजा स्थान होना जरूरी है और वहां पर देवी देवताओं का चित्र या उनकी मूर्थिया होना भी आवश्यक है घर के पूजा स्थान पर जिनको भी आप अपना इश्ट देव मानते हैं भगवान राम, हनुमान जी, शिव जी, देवी मा जिसको भी मानते हैं उनको पूजा घर में बीचो बीच स्थापित करिये साथ में शिव परिवार या राम दरबार की स्थापना जरूर करिये और गनेश लक्षमी के बिना संपूर्टा नहीं आ सकती उनकी मूर्ती या उनके चित्र की स्थापना भी जरूर करिये देखे पूजा स्थान पर बहुत सारे देवी देवताओं का चित्र मत लगाईए बहुत सारे देवी देवताओं की भीड इकठा मत करिये पूजा स्थान जितना साप सुथरा होगा और जितने कम देवी देवताओं का चित्र होगा उतनी ही एकाग्रता से उतनी ही मेहनत से आप पूजा कर पाएंगे और उतना ही लाभ आप उठा पाएंगे आप छात्र हैं आप विद्यार्थी हैं आप पढ़ाई करते हैं पढ़े हुए को लंबे समय तक याद नहीं रख पाते अगर आप पढ़े हुए को लंबे समय तक याद रखना चाहते हैं तो क्या करेंगे रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल अर्पित करिएगा भोजन में दूध वाली चीजों का प्रियोग जादा करिए अब आश्विन हैं तो अभी दूध का प्रियोग मत करिएगा अभी आप दही का प्रियोग करिएगा और पढ़ने के स्थान पर एक उगते हुए सूर्य का चित्र लगाईएगा अगर आप ऐसा नियमित रूप से करते हैं तो आपकी मिमरी आपकी याददाश्ट तेज होगी ताकतवर होगी और यादश्ट तेज होगी तो आप पढ़ी हुई चीजों को याद रख पाएंगे शनीवार के दिन निर्धनों को गरीबों को सिक्कों का दान करिए पांच रुपए का सिक्का, दस रुपए का सिक्का, पीस रुपए का सिक्का, कोई भी सिक्का हो हर शनीवार को निर्धनों को दान करिए अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आपका फसा हुआ धन आपको बड़ी सरलता से मिल जाएगा यानि अगर आपका पैसा फसा हुआ हो और आप शनीवार को सिक्कों का दान करें तो इससे आपका फसा हुआ धन आपको प्राप्त होगा